हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-01 का लेसन नंबर 20 पढ़ने वाले हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे सामंतवाद के विभिन्न दृष्टिकोणों के बारे में। अलग-अलग इतिहासकार के द्वारा जो उनकी अवधारणा थी, जो उनकी आइडियोलॉजी थी सामंतवाद को लेकर, वो किस प्रकार से प्रस्तुत की गई उसके बारे में यहाँ पे हम बात करने वाले हैं। तो दोस्तों, इस पूरे लेसन को मैंने तीन पार्ट में डिवाइड किया है। फर्स्ट पार्ट के अंदर हमने पढ़ा था कि सामंतवाद का उदय यूरोप के अंदर में किस प्रकार से हुआ और पिरेन जो थे, जो पिरेन थे उन्होंने क्या अवधारणा रखी सामंतवाद के उदय को लेकर यूरोप के अंदर में, उसके बारे में हमने पढ़ा था फर्स्ट पार्ट के अंदर में। सेकेंड पार्ट के अंदर में हमने पढ़ा कि mark block के अनुसार सामंतवाद है क्या, mark block ने सामंतवाद को किस तरह से आइडेंटिफाई किया उसके बारे में हमने जाना। आज के इस वीडियो के अंदर में जो हमारा थर्ड पार्ट होने वाला है, जिसके अंदर में पढ़ेंगे जॉर्ज डूबी के अनुसार सामंतवादी क्रांति किस प्रकार की है, सामंतवादी क्रांति होती क्या है, उसके बारे में यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए, ये लेसन को तो स्टार्ट करेंगे, उससे पहले हम थोड़ा सा बेसिक नॉलेज के बारे में जानते हैं, जो अक्सर कहीं पे हम छोटी-छोटी गलतियां करते हैं। जब कभी भी हम सामंतवाद के क्वेश्चंस को देखते हैं, और सामंतवाद का जो टॉपिक है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है। आप इसको ना 3 स्टार के साथ मार्क कर लीजिए कि ये आपके एग्जाम में पूछा जाना ही जाना है। रीज़न ये रहता है कि अगर आप 10 साल के क्वेश्चन पेपर को एनालाइज करो तो ऑलमोस्ट 10 साल में 20 बार एग्जाम होता है IGNOU के अंदर में। 20 बार में से आप ये कह सकते हो कि 12 से 15 बार ना आपका सामंतवाद के क्वेश्चंस रिपीट होते ही होते हैं। ठीक है, ऑलमोस्ट बीस, 20 बार में से 12 से 15 बार अगर एक टॉपिक आ रहा है तो कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आप इसका अंदाज़ा लगा सकते हो। अब देखो, गलती क्या होती है छोटी सी, हम बहुत अच्छे से सामंतवाद को स्टडी करते हैं, बहुत अच्छे से डिटेल एक पॉइंट टू पॉइंट क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है, फिर भी हम गलती कर देते हैं क्योंकि हमें सामंतवाद का संदर्भ नहीं पता होता है कि सामंतवाद का जो क्वेश्चन बनता है किस संदर्भ में बनता है और किस तरह से आंसर देना होता है। सामंतवाद का जो टॉपिक है वो दो संदर्भों में पूछा जाता है। पहला ये रहता है कि सामंतवाद का जो संदर्भ है यूरोपीय संदर्भ में, ठीक है, कि यूरोपीय संदर्भ में सामंतवाद किस प्रकार का ये हमें बताना होता है। दूसरा जो टॉपिक रहता है वो रहता है कि भारतीय संदर्भ में सामंतवाद किस प्रकार का है। ठीक है, तो जब कभी भी सामंतवाद से रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने आता है तो सबसे पहले अपने माइंड पर प्रेशर डालकर ये समझिए कि वो क्वेश्चन किस संदर्भ में पूछा गया है। यूरोपीय संदर्भ में तो यूरोपीय संदर्भ में उसका आंसर दीजिए, अगर वो भारतीय संदर्भ में पूछा गया तो भारतीय संदर्भ में उसका आंसर दीजिए। अभी जो हम इस चैप्टर के अंदर में पढ़ रहे हैं वो सारा यूरोपीय संदर्भ में है, तो आप अगर यूरोपीय संदर्भ में पूछा जा रहा है तो वहाँ पे यूरोपीय संदर्भ में आंसर दोगे। पर वहीं पर पीछे हमने बुक में दूसरे बुक्स में पढ़ा है तो वहाँ पे मैंने भारतीय संदर्भ में सामंतवाद बताया था। अब सामंतवाद होता क्या है, जो वीडियो अभी फर्स्ट टाइम देख रहे हैं और सेकंड थर्ड पार्ट से स्टार्ट कर रहे हैं, तो रिक्वेस्ट करूंगा कि पहला दूसरा पार्ट भी देख ले जिससे आपको समझ में आए। बट अगर आप यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हो सामंतवाद, अगर आपको नहीं पता है कि सामंतवाद होता क्या है, तो सामंतवाद को इंग्लिश में हम फ्यूडलिज्म कहते हैं। ये एक लैटिन भाषा के शब्द से बना हुआ सामंतवाद। सामंत होता क्या है, तो एक ऐसा व्यक्ति जिसको एक भूमि पर अधिकार मिला है, ठीक है, भूमि पर अधिकार किस प्रकार का मिला है कि कुछ शर्तों के साथ में उस भूमि पे उसको अधिकार दिया गया कि आप इसका उपयोग कर सकते हो, किस तरह से यूज करना है, कैसे यूज करना है, वो उसके हाथ में होता है। ठीक है, तो उसी को हम सामंतवाद कहते हैं। ये भारतीय संदर्भ में भी सेम आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं, डेफिनेशन को फॉलो करते हैं, और यूरोपीय संदर्भ में भी हम सेम डेफिनेशन को फॉलो करते हैं।
चलिए हम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट करूँगा आप सभी स्टूडेंट से, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा, अगर न्यू व्यूअर हैं आप, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दो चैनल है हमारे, The E Nub करके और The E Nub Info करके, ठीक है, दोनों को सब्सक्राइब करें। The E Nub पर आपको जितनी भी एमए से रिलेटेड जो चैप्टर्स हैं आपके syllabus है वो आपको वहाँ पे करवाया जाएगा, और इन्फो पे जो भी आपके कॉलेज से रिलेटेड, एग्जाम से रिलेटेड अपडेट है वहाँ पे आपको टाइम टू टाइम मिलता रहेगा। आपका एक एक जो सब्सक्राइब होता है, एक एक सब्सक्रिप्शन होता है, लाइक शेयर सब्सक्राइब का, उससे हमें मोटिवेशन मिलता है कि और हम ज़्यादा मेहनत कर सकें और अच्छे वीडियो आपके तक लेकर आएँ, ठीक है। यहाँ पे साथ साथ में एक रिक्वेस्ट ये करूँगा दोस्तों आपको कि अपनी नोटबुक लेकर बैठे साथ में, जिससे आप जो भी यहाँ पे पॉइंट्स हों, जो भी मैं चीज़ें बताऊँ, ठीक है, एज अ लेक्चर बेसिस पे आप उसको लिख सको। और अगर आपको इस वीडियो की पीडीएफ चाहिए तो डायरेक्टली टेलीग्राम ग्रुप पे जाइए, वहाँ से आपको इसका पीडीएफ भी मिल जाएगा। चलिए हम अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। जॉर्ज डूबी की हम जब बात करते हैं तो इन्होंने सामंतवादी क्रांति की अवधारणा लोगों के सामने रखी कि सामंतवादी क्रांति होती क्या है, इसकी शुरुआत कैसे हुई। और जॉर्ज डूबी को इसी क्रांति के लिए जाना जाता है कि उन्होंने सामंतवादी क्रांति की स्थापना करी या फिर उसको स्थापित किया, इसके लिए जाना जाता है। युद्धोत्तर काल की बात करें, जब युद्ध चल रहा था तो उस समय एक मौलिक और प्रभावशाली इतिहासकार के तौर पर जॉर्ज डूबी को जाना जाता है। मध्ययुगीन समाज में एक नया नजरिया उन्होंने रखा, अलग तरीके से सोचने का नजरिया रखा। अब देखो, थोड़ा सा हम वापस से पीछे आते हैं तो पिरेन की जो अवधारणा थी सामंतवाद को लेकर, उन्होंने यहाँ पे इस्लाम का थोड़ा सा रखा कि किस तरह से इस्लाम के उदय के साथ साथ में, इस्लाम के विस्तार के साथ साथ में सामंतवाद का उदय होता है। उन्होंने यहाँ पर यह बताया कि भूमध्य सागरीय जो व्यापार को रोका गया, ठीक है, जहाँ पे स्टॉप किया गया भूमध्य सागरीय व्यापार को, उसके बाद सामंतवाद किस तरह से फैला। पर वहीं पर हम mark block को, मतलब पिरेन तो ये दिखाते हैं कि पूरा जो सामंतवाद का उदय का कारण रहता है वो आर्थिक संदर्भ और इस्लाम को लेकर चलते हैं, पर mark block एक मानवता संबंध को दिखाते हैं कि किस तरह से मानव ह्यूमन रिलेशन के कारण से, ठीक है, अलग अलग चीज़ों के इम्पैक्ट के कारण से जो सामंतवाद फैला उसके बारे में यहाँ पे बात करते हैं। पर जॉर्ज डूबी के अब हम पढ़ने वाले हैं आगे, वो क्या देखते हैं, किस तरह से उन्होंने नया नजरिया लोगों के सामने रखा। सामंती संस्थाएं केवल आर्थिक नजरिए से ना देखकर उन्हें विचारात्मक आयाम दिया गया, ठीक है, ये जॉर्ज डूबी का मानना था। जो भी सामंती संस्थाएं थे, जो सामंत के लिए काम करते थे, वो एक आर्थिक नजरिए के संदर्भ को छोड़कर, इकोनॉमिक पर्सपेक्टिव को छोड़कर उनके आइडियोलॉजीज को लेकर फॉलो किया जाता था, उनके आइडियोलॉजीज के जो आयाम थे, ठीक है, उसको अप्रोचेस को देखा जा रहा था। तो यहाँ पे ये माना गया जॉर्ज डूबी के द्वारा। यहाँ पे ये कहा जाता है कि 10वीं से 12वीं शताब्दी के बीच में जो फ्रांस के मकाने बस्तियां थीं, ठीक है, उसमें राजनीतिक और आर्थिक सामाजिक जीवन का अध्ययन किया गया, ठीक है। यह उन्होंने एक पुस्तक भी लिखी, आगे पुस्तक भी उनकी उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित होती है, जिसके अंदर में एक नया ऐतिहासिक अनुसंधान सामने आया।
नया ऐतिहासिक अनुसंधान का मतलब क्या, एक तरह का रिसर्च सामने आया जिसमें उन्होंने आरंभिक ग्यारहवीं शताब्दी की सामंती क्रांति के तौर पर पहली बार संबोधित किया और उसी के बाद से जॉर्ज डूबी की सामंती क्रांति की अवधारणा हम पढ़ते हैं। सबसे पहले उन्नीस सौ तिरपन में उन्होंने एक पुस्तक लिखी जिसके अंदर में ऐतिहासिक आधुनिक जो उनका जो पूरा अनुसंधान था, ठीक है, रिसर्च था, वो सामने आया, जिसके अंदर में पहली बार ग्यारहवीं शताब्दी के अंदर में सामंती क्रांति शब्द का उपयोग किया। उसके बाद से ही हम जो जॉर्ज डूबी की सामंती क्रांति की अवधारणा को फॉलो अप करते हैं। जॉर्ज डूबी के अनुसार जो फीफ हुआ करते थे, आमतौर पर सामंतवाद का पर्याय, पर्याय भी माना जाता था कि सामंतवाद का जो मतलब एक तरह से पूरा पर्याय है ना, ये नहीं तो वो सही, ठीक है, उसके तौर पे फीफ को भी देखा जाता था। अब फीफ होता क्या है, अब देखो अगर आप ना पहली बार अगर मतलब एमए के स्टूडेंट हो तो आपको पता होना चाहिए कि फीफ होता क्या है। तो चलिए यहाँ पे क्वेश्चन ऑफ द वीडियो में छोड़ना चाहूँगा आप सभी स्टूडेंट के लिए कि फीफ मतलब होता क्या है। देखते हैं कितने स्टूडेंट्स को पता है फीफ का मतलब क्या होता है। और थोड़ा सा मैं आपको हिंट दूं तो आपने एट्थ क्लास में अगर आप एनसीईआरटी की बुक आपके पास होगी, अगर एट्थ क्लास में आपने पढ़ा है, गवर्नमेंट स्कूल से भी पढ़े होगे ना, कितना भी डम स्कूल से, तो भी आपको पता होना चाहिए फीफ क्या होता है, क्योंकि एट्थ क्लास के अंदर में ही फीफ को पढ़ाया जाता है। सामंतवाद का टॉपिक एट्थ क्लास में ही है, फीफ वहाँ पे ही हम पढ़ते हैं। तो देखते हैं कितने बच्चे कमेंट करते हैं, क्या उनको आइडिया है नहीं है फीफ के बारे में। डायरेक्ट गूगल कीजिए अगर आपको आइडिया ना हो, कमेंट करके बताइए क्या होता है फीफ, ठीक है। तो डूबी के अनुसार कहा जाता है कि फीफ जो था आमतौर पर सामंतवाद का पर्याय माना जाता था। सामंतवाद से काफी सिमिलर तौर पर फीफ को देखा जाता था। दसवीं शताब्दी के अंत और ग्यारहवीं शताब्दी के आरंभ में किस प्रकार से शाही सत्ता की समाप्ति हुई, ठीक है, और कैसलेन दुर्गपति, कैसलेन क्या होता है, जो मतलब बड़े बड़े किलाओं के अंदर में जो दुर्गपति रहते थे, किलों के जो लोग रहते थे, वो छोटे छोटे भूपतियों को अपना अधीनस्थ बनाने लगे, अपने अधीन करने लगे। छोटे छोटे जो लोग होते थे जिनके पास छोटी जमीनें होती थी उनको अधीन करने लगे, मतलब एक उच्च वर्ग निम्न वर्ग पर अपना कब्जा जमाने लगा, उसके बारे में यहाँ पे जिक्र किया जाता है। जो सभी किसान थे एक नए प्रकार का शासन व्यवस्था के अंदर में सीनियोरू बेला बेलान, ठीक है, उनके थ्रू लागू किया गया, ठीक है। ये क्या थे, तो इन्होंने एक नया प्रशासन व्यवस्था लागू किया जिसके जो पूरा टेन्योर था उसके अंदर में लगान बंद, लगानदारी, ठीक है, जो लगान मतलब टैक्सेस लगाए गए, ठीक है, टैक्सेस लगाने का अधिकार दिया गया और कराधान, कई तरह के टैक्स उसके ऊपर में आरोपित किए गए, लगाए गए, जबरदस्ती थोपे गए, ठीक है, आधारित किए गए, ये माना जाता है, ठीक है। यहाँ पे ये चीज़ें बोली गई। डूबी का कहना क्या था कि अपने मौलिक, अपने मालिक के लिए काम करने से पहले वे के, केवल दासों का दायित्व था। मतलब देखो, मैंने लास्ट अगर आपने सेकंड पार्ट देखा होगा ना, ये जो मेरी वीडियो थी सामंतवाद का दृष्टिकोण का, अगर आपने सेकंड पार्ट देखा है तो उसके अंदर मैंने क्वेश्चन छोड़ा था आपको कि एक दास और किसान में क्या अंतर था, ठीक है। तो यहाँ पे कहा जाता है कि डूबी यहाँ पे कहते हैं, और, और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है इस पूरी वीडियो का, अगर आप अगर ध्यान से पढ़ते हो तो। तो डूबी कहते हैं कि एक अपने मालिक के लिए काम करने से पहले दासों का दायित्व था, परंतु इस अवधि में सामंती शक्तियों का प्रभाव बढ़ता चला गया और वे सारे गांव वाले इस बोझ को ढोने लगे। देखो, अगर आप इस वर्ड लाइन को समझते हो तो बहुत बड़ी लाइन है, अगर नहीं समझते हो तो वेस्ट ऑफ टाइम है। इसके अंदर में कहा क्या जाता है कि जैसे एक प्रक्रिया चल रही थी जिसके अंदर में दो जो दास हुआ करते थे उनका सिर्फ रूल होता था, उनका एक मजबूरी होती थी कि वो अपने मालिकों की बात मानेंगे, ठीक है, वो गुलामी करेंगे, ठीक है, इस तरह से चलता था। उनका दायित्व होता था, मतलब उनकी ड्यूटी थी, उनकी मॉरलिटी थी कि वो उसको फॉलो ही करेंगे, उनके पास कोई दूसरा चॉइस नहीं होता था, ठीक है। दास क्या करते हैं, दास मतलब आप कोई भी हुक्म दिए उन्होंने उसको फॉलो अप किया। पर सामंती व्यवस्था के अंदर में सामंती शक्तियों के आने के बाद क्या हुआ कि जो पूरा गांव था वो इस बोझ तले दबता चला गया। एक व्यक्ति दास है, ठीक है, वो किसी का गुलाम है, जिसके बाद वो सारी चीज़ें फॉलो अप कर रहा है, वो दूसरों का कहना मान रहा है, उसकी दूसरों की गुलामी कर रहा है। पर एक ऐसा व्यवस्था आता है, सामंती शक्ति ऐसी व्यवस्था के तौर पर आई जिसमें पूरा गांव दास के तौर पर ट्रीट किया जाने लगा। दास के तौर पर किस तरह से ट्रीट किया जाने लगा, अब जैसे जो कर व्यवस्था है, कर लगाया गया तो अब उस उसको मजबूरी में काम करना पड़ रहा है, उसको बोला गया कि आप ये काम करो, वो अपनी मर्जी का मालिक रहा ही नहीं, ठीक है। तो इस तरह से पूरा गाँव भी उस बोझ तले दबता चला गया। इसी लाइन के कारण से स्पेशली मैंने लास्ट वीडियो के अंदर में क्वेश्चन छोड़ा था कि एक किसान और एक दास के अंदर में क्या डिफरेंस रहता है सामंती व्यवस्था के अंदर में, ठीक है, क्योंकि इस वाले टॉपिक के अंदर में जो थर्ड हमारा पार्ट है उसके अंदर में ये लाइन आने वाला था, जिसके कारण से मैंने यहाँ पे क्वेश्चन छोड़ा था। चलिए आगे हम बात करते हैं। इसके फलस्वरूप सामाजिक दायित्वों का उलटफेर हुआ, ठीक है, इसके कारण से क्या हुआ, उलटफेर होता है सामाजिक दायित्वों का। अब एक दास है जो गुलामी कर रहा है, ठीक है, उसका तो मजबूरी है कि उसने गुलामी अपनी मालिक के लिए कर रहा है, पर सामंती शक्तियों के कारण से क्या हुआ कि पूरे गांव भी उस तरीके से बोझ तले दबता चला गया, ठीक है, गांव वालों को भी वो बोझ ढोना पड़ा। उसके कारण से क्या होता है, जो सामाजिक दायित्व है, जो सामाजिक रोल है लोगों का सोसाइटी के अंदर में किस तरह से चीजें चल रही हैं, वो सारा उलटफेर यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। एक और आज़ाद आदमी जो मतलब फ्री है, सब कुछ फ्री है, और कृषक दासों में सर जो फर्क है बीच का समाप्त होने लगता है। मतलब जो देखो एक आज़ाद आदमी जो पूरी तरह से फ्री, फ्री है, सब कुछ है, और जो एक कृषक दास है, ठीक है, तो यहाँ पे ये थोड़ा सा गलत है, यहाँ पे सिर्फ होना चाहिए, ठीक है। तो जो कृषक दास है उनके बीच में जो अंतर होता है वो समाप्त होने लगता है कि मतलब कोई उनके बीच में कोई डिफरेंसेस नहीं है। रीज़न क्या है कि जो कृषि कृषि करने वाले जो लोग हुआ करते थे उनको भी दासों का ही दर्जा मिलने लगा था सामंती व्यवस्था के आने से। सभी ग्रामवासियों को एक समान कर चुकाने पड़ रहे थे, एक तरह के जो भारी कर थे उनके ऊपर लागू हो रहा था, जिसके कारण से वो भी एक दासों के तौर पर ट्रीट किया जाने लगा था। दूसरी ओर साधारण आदमी और पुरोहित के बीच का जो अंतर था वो बढ़ता चला गया था। पुरोहित कौन होता है, तो जो उच्च वर्ग का, जो राजा के अंडर में काम कर रहा था, जो उच्च वर्ग का लोग थे उसको पुरोहित के तौर पर ट्रीट किया गया। तो उनके बीच में अंतर बढ़ता जा रहा था, क्योंकि इसका रीज़न ये देखा गया कि जो पुरोहित की ताकत थी वो अपने साथ साथ बढ़ रही थी, और जो आम लोग था, जो साधारण लोग था, उनके ऊपर कर और अलग अलग तरह की मार पड़ती जा रही थी, जिसके कारण से दोनों के बीच में खाई एक तरह का डिफरेंसेस बढ़ता चला जाता है।
ठीक है, आप देखोगे कि पुरोहित जितने भी लोग थे जो ताकतवर तो थे, पर साथ साथ में हमेशा वो मांग करते थे कि इसके अंदर में हमें छूट चाहिए चाहिए। आज की कंडीशन से अगर आप इस लाइन को तुलना करोगे तो आज की कंडीशन में जितने भी बड़े बड़े व्यापारी हैं वो अक्सर गवर्नमेंट से मतलब एक तरह से मांग रहे होते हैं, भीख मांग रहे होते हैं कि हमें टैक्स पे रिबेट दे दीजिए, यहाँ पे छूट दे दीजिए, इसके अंदर में कर दीजिए। जितना भी गरीब लोग हैं ना वो कभी भी जाते हैं किसी दुकान पे तो ये नहीं बोलते कि सेल चल रहा है चलो हम ये खरीदते हैं, पर आप जिसके पास जितना ज़्यादा पैसा देखोगे ना वो सेल के पीछे भागते हैं कि आज यहाँ पे दस परसेंट ऑफ चल रहा है, ठीक है, तो वो दस परसेंट ऑफ चल रहा है, बीस परसेंट ऑफ चल रहा है, तो उसके ऊपर में वहाँ पर वो भागते हैं। पर जो एक निम्न तबका से बिलोंग करता है उसको उससे मतलब ही नहीं है कि कहाँ पे दस परसेंट ऑफ चल रहा है, कहाँ पर बीस परसेंट ऑफ चल रहा है, ठीक है, उससे इससे मतलब नहीं होता है। तो नॉर्मली इस लाइन के अंदर में यही डिफाइन किया जाता है कि जो पुरोहित पूरी ताकत के साथ में आगे बढ़ रहे थे और वो सामंती करों से छूट मांगते थे कि यहाँ पर हमें रिबेट चाहिए, यहाँ पे हमें छूट चाहिए, हम ये नहीं कर पा रहे। पर जो साधारण व्यक्ति था वो उसके साथ में आगे बढ़ रहा था, उसके ऊपर करों का बोझ बढ़ता जा रहा था, पर वो उसको लेकर आगे बढ़ रहा था, ठीक है, यहाँ पे इस तरीके से हम बोलते हैं। आगे मैं बात करूँ तो इस युग में अस्त्र शस्त्र को लेकर चलना भी सामाजिक स्तर की एक प्रतिक्रिया चिन्ह, प्रतीक या चिन्ह बन गया था, ठीक है, आप आसानी से अस्त्र शस्त्र लेकर चल सकते थे, ये माना गया। अभिजात तंत्र घुड़सवारों और नाइटों का एक निचला निचला दर्जा बन जाने लगा था। जो नाइट हुआ करते थे एक तरह से मतलब रक्षक के तौर पे, मान लो गार्ड के तौर पर नाइट्स को माना जाता था, ठीक है, निचला दर्जा दिया जाने लगा था नाइट्स को, घुड़सवारों को, अभिजात तंत्र को, ठीक है, उसमें जो घुड़सवार हुआ करते थे उनको निचला दर्जा के तौर पर माना जाता था, घुड़सवारी करते थे नाइट, एक तरह से रक्षक का काम करते थे। सामंती क्रांति इस संपूर्ण सामाजिक प्रक्रिया को अघोषित था, ठीक है, ये पूरा जो रीजन था, जो भी चीजें घटित हो रही थी उसका रीजन सबसे मेन चीज क्या देखा जाता है तो सामंती सामंतवादी क्रांति को माना जाता है। यह प्रक्रिया निरंतर धीरे धीरे चलती रही, जिसने न केवल युद्ध और लूट पर आधारित पूर्ण अर्थव्यवस्था को बदल दिया, बल्कि अभिजात तंत्रीय परिवार को पितृसत्तात्मक बनाया। पितृसत्तात्मक क्या होता है कि मतलब मेरे बाद मेरा बच्चा, उसके बाद उसका बच्चा, मतलब एक व्यक्ति, एक आदमी के हाथ में ना, मेल पर्सन के हाथ में पूरी सत्ता रहे, उसकी तरह से ये सामंतवादी व्यवस्था ने बनाया, ठीक है। मेल पर्सन के हाथ में पितृसत्तात्मक मतलब पिता से पूरा वंश चलेगा, ये माना जाता है, ठीक है। मानसिक परिवेश में आमूलन आमूलचूक परिवर्तन हुआ, छोटे मोटे परिवर्तन देखने के लिए मिलता है मानसिक मानसिक तौर पर, मानसिक परिवेश के अंदर में। दुबी ने सामंतवाद के पतन पर प्रश्न पर एक नई दृष्टि को विकसित भी किया, ठीक है, जो एक नया दृष्टिकोण था कि सामंतवाद का पतन क्या है, किस प्रकार से हुआ, उसको लेकर एक नई अवधारणा भी प्रस्तुत की गई। पिरेन की और मार्क्सवादी के प्रारूप को सामंतवाद के पतन के लिए बाहरी कारकों को उत्तरदायी माना माना गया। आप देखोगे अगर पिरेन की अवधारणा को पढ़ो, मार्क्सवादी की अवधारणा को पढ़ो, तो वहां पे सामंतवाद के पतन के लिए उन दोनों ने बाहरी कारणों को उत्तरदायी माना कि जो दूसरा अदर इंपैक्ट पड़ रहा है ना, उसके कारण से सामंतवाद का पतन हुआ। इसमें धर्म युद्ध या शहरों की और किसानों का पलायन इसका जिम्मेदार बताया गया था। बाहरी कारण के अंदर में क्या माना गया कि जो धर्म को लेकर युद्ध किया जा रहा है, शहरों की ओर पलायन कर रहे हैं, जो किसान एक जगह से दूसरी जगह चलते जा रहे हैं, उसके कारण से इसका खत्म हुआ, ये नहीं माना उन्होंने, ठीक है, ये मान के चलते हैं वो बाहरी कारण के तौर पर, सॉरी।
जबकि दूबी का मानना था कि पतन की यह प्रक्रिया बहुत धीमी थी और लगातार गति से आगे बढ़ती जा रही थी। धीरे तो थी, धीरे धीरे पतन तो हो रहा था सामंतवाद का, पर टाइम के साथ साथ वो बढ़ रहा था, ये नहीं था कि स्टॉप हो गया, वो बढ़ता जा रहा था। ग्रामीण व्यवस्था और जो अर्थव्यवस्था था समाज के आंतरिक विकासों के लिए प्रतिबिंब करती थी, मतलब एक तरह से रिफ्लेक्शन का काम करती थी कि किस तरह से आंतरिक विकास हो उसके लिए वो काम करती थी। इस युग की जो कल्पना थी एक मानसिक दृष्टिकोण कहा जाता है, मतलब इसे इस युग को कल्पना या फिर मानसिक दृष्टिकोण के तौर पे देखा गया, जो पूरा सामंती युग के तौर पर, मतलब मानसिक के दौर, मतलब एक ऐसा युग जिसकी आप कल्पना कर सकते हो, एक ऐसा युग जो आपके दिमाग में बसता हो, ठीक है, मानसिक दृष्टिकोण हो, ठीक है, जो आपका दिमाग की आइडियोलॉजी हो, उसके तौर पे देखा जाने लगा। क्योंकि इसकी कल्पना नहीं किया जा सकता था कि किस तरह से पूरा रेगुलेट किया जाने लगा, एक पूरा सिस्टम बना, किस तरह से चल रहा था, किस तरह से वो विकास किया और किस तरह से उसका पतन हुआ, उसको सोचा नहीं जा सकता था, इसलिए कल्पना की युग भी कहा जाने लगा इसको। इस सामंती समाज में मौजूदा विचारधारा और प्रारूपों का निर्माण कार्य के साथ साथ परिवर्तन करने करते परिवर्तन करने की बात करते हैं। दूबी ने इस सामाजिक परिवर्तन को खाका भी खींचा। खाका मतलब एक तरह से पुराना ब्लूप्रिंट बनाया कि किस तरीके से परिवर्तन हुआ समाज के अंदर में, क्या चीज़ें आई। अगर आप भी चीज़ों को एनालाइज करो, अगर फर्स्ट सेकंड थर्ड तीनों पार्ट को वन बाय वन देखो तो आपको ये समझ में आएगा कि फर्स्ट पार्ट के अंदर में पिरिन ने बताया कि किस तरह से व्यापार के कारण से आर्थिक संदर्भ के अंदर में सामंतवाद का विस्तार हुआ, आर्थिक संदर्भ में सामंतवाद कैसे फला फूला, ठीक है, इस्लाम धर्म के कारण से सामंतवाद का क्या रोल रहा है, हमने ये देखा। दूसरे संदर्भ में देखते हैं कि ह्यूमन रिलेशन के कारण से, जैसे ह्यूमन रिलेशन चेंज हुआ, आपस में रक्त संबंध चेंज हुआ, ब्लड रिलेशन चेंज हुआ, उसके कारण से सामंतवाद का उदय किस प्रकार से हुआ। जबकि हम थर्ड में जब हम बात करते हैं तो थर्ड में हम बात करते हैं कि स्थिति में किस तरह से परिवर्तन आया लोगों की स्थिति में, कैसे एक दास और एक किसान के कंपैरिजन हम करते हैं कि किस तरह से दोनों की स्थिति में परिवर्तन आया, ठीक है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे डिफाइन करते हैं। तो तीनों के अंदर में जब आप बात करोगे ना तो यहाँ पे उन्होंने पूरा एक तरह से खाका खींचा, मतलब एक ब्लूप्रिंट तैयार किया कि सामंतवादी समाज व्यवस्था क्या है, उसके बारे में उन्होंने बताया। सामंतवाद संबंधित इतिहास लेखन अभी भी काफी हद तक दूबी के नजरिए का अनुकरण कर रहा है, ठीक है। जो भी इतिहासकार आज के समय में भी हैं वो दूबी के नजरिए को देखते हैं, उसको फॉलो अप करते हैं, उसको जानते हैं, पर उनके विचारों को लेकर इतिहासकार में अभी भी घमासान बहस होता है, ठीक है, जोरदार बहस होती है, क्योंकि सारे इतिहासकार इन चीज़ों को अग्री नहीं करते हैं। सबसे मेनली अगर देखा जाएगा ना तो पिरेन की जो अवधारणा थी जिसके अंदर में बोला गया कि भूमध्य सागरीय जो व्यापार का मार्ग था उसको बंद करना 650 ईसा के पूर्व में, वो सबसे बड़ा रीजन रहता है सामंतवाद का यूरोप में फैलने का या उदय होने, उदय होने का। पर वहीं पर जब हम बात करते हैं mark block की अवधारणा का, तो उसके अंदर में बोला गया कि ब्लड रिलेशन जिस तरह से वो बढ़ रहा था, ठीक है, जिस तरह से लोगों का जो मानव संबंध बन रहे थे उसके कारण से सामंतवाद का उदय देखा गया। पर वहीं पर जब हम बात करते हैं डूबी की बात करते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे बिल्कुल चेंज हो जाता है कॉन्सेप्ट्स को। तो यहाँ पे आपस में क्या, आपस में सारे इतिहासकार जो भी हैं आपस में बन नहीं रही है बात किसी की भी, ठीक है, वो घमासान एक जोरदार बहस के तौर पे चलता है कि हाँ ये चीज़ें सही हैं तो वो चीज़ें सही हैं, इस तरीके से यहाँ पे डिफाइन किया गया है। नॉर्मली अगर कभी भी क्वेश्चन आता है जॉर्ज डूबी का कि जॉर्ज डूबी की सामंतवादी क्रांति को व्यवस्था को बताइए, तो आपको करना क्या है कि तीनों कॉन्सेप्ट को आप थोड़ा थोड़ा करके समझाओगे कि mark block ने क्या बोला, ठीक है, पिरेन ने क्या बोला और उसके बाद इसने जॉर्ज डूबी ने क्या बोला, वो आप तीनों चीज़ें बताओगे। यहाँ पे कुछ इतिहासकार भी आते हैं जो कुछ चीज़ों के लिए एग्री करते हैं, कुछ चीज़ों के लिए डिसएग्री करते हैं, उसके बारे में भी बात करते हैं, ठीक है। डोमिनिक डोमिनिक कहते हैं कि सामंतवादी जो व्यवस्था था पूरा जो समान समाज का विस्तृत अध्ययन करते हुए, ठीक है, दूबी के आधारभूत प्रतिमूलक सोच पर प्रश्न चिन्ह लगाते हैं, ठीक है। जो भी दूबी ने चीज़ें बताई कि ऐसा चीज़ें होता है, ये चीज़ ऐसा है, उसके ऊपर उन्होंने क्वेश्चन मार्क लगा दिया कि नहीं ये सही नहीं है, ठीक है। रीज़न क्या बताते हैं तो कि प्रतिमूलक जो एक तरह का जो सोच थी उसकी, जो किस तरह से रिफ्लेक्ट कर रहा था समाज के अंदर में, उसके ऊपर यहाँ पे प्रश्न चिन्ह लगाते हैं। साथ साथ में कहते हैं दूबी ने दस्तावेजीकरण, ठीक है, जो भी दस्तावेजीकरण की शैली को में परिवर्तन हुआ, ठीक है, समाज में होने वाले परिवर्तन को मान लिया, जिस तरह से परिवर्तन हो रहा था, ठीक है, दस्तावेज के आधार पर, डॉक्यूमेंट्स के आधार पर, उसको दूबी ने स्वीकार किया, उसके आधार पर वो प्रश्न चिन्ह लगाते हैं कि स्वीकार करना सही नहीं था, ठीक है। वहीं पे हम बात करें थियोडोर के द्वारा जो कहा गया, तो उसके अनुसार कहा गया कि स्वतंत्र कैसेलिन, कैसेलिन क्या होता है, जो बड़े बड़े किले होते थे उसको कैसेलिन के तौर पे माना गया। राजतंत्रीय राज्य के बीच जिस पूर्ण पूर्ण द्विविभाजन, द्विविभाजन मतलब दो भागों में बांटना, पूर्ण द्विविभाजन की बात कहता है, ब्लॉक की अवधारणा का अनुकरण है और इसमें स्थानीय शक्ति का सामंजस्य के विविध रूपों का ख्याल नहीं रखा गया। देखो तो यहाँ पे थियोडोर की, थियोडोर का मानना क्या था कि डूबी का जो स्वतंत्र कैसल की मतलब बात क्या होता है, स्वतंत्र कैसल मतलब क्या, एक तरह से पूरा आजाद किला, किसी व्यक्ति के अंदर में पूरा आजाद किला देना, ठीक है, राजतंत्रीय राज्य के बीच में पूर्ण द्विविभाजन की बात करना, ठीक है। यहाँ पे मतलब अगर किसी मतलब एक राज्य है उसको आप दो पार्ट में बांट देना, एक पार्ट में कैसल दे देना, एक पूरा किला दे देना और दूसरा पार्ट ऐसे छोड़ देना। तो यहाँ पे कहा जाता है कि दो विभाजन की नीति अपनाना मतलब एक ही जगह को दो पार्टों में बांट देने जैसी बात हो जाती है। तो यहाँ पे कहते हैं mark block की अवधारणा को अनुकरण तो किया जा रहा है, पर वहाँ पे जो शक्ति सामंजस्य होता है कि किस तरह से शक्ति का बंटवारा किया जाना, ठीक है, उसका ख्याल नहीं रखा गया। कभी भी हम चीज़ों को जब डिफाइन करते हैं कि ये चीज़ ऐसी बन रही है, ठीक है, आज सबसे बड़ा एग्जाम्पल लेके चले, दिल्ली के अंदर में हमारा संसद, नया संसद भवन बन रहा है, तो वो इस मद्देनज़र में रखा जा रहा है कि इस इस मद्देनज़र से बनाया जा रहा है कि पावर का बंटवारा किस तरह से हो पूरे कंट्री के अंदर में, ठीक है। ऐसा ना हो कि एक पार्ट को पूरा विकसित कर दिया जाए, दूसरे पार्ट को ऐसा छोड़ दिया जाए, तो उसके संदर्भ में भी यहाँ पे कहा गया सामंतवाद का।
वहीं पर अगर आप बात करोगे बुर्शद के बारे में बात करो तो कहते हैं बुर्शद और नारीवादी इतिहासकार थे, वो भी सामंतवादी क्रांति के अंदर में महिलाओं के दृष्टिकोण को सही स्थान ना देने को लेकर डूबी की आलोचना करते हैं। बुर्शद भी और जो नारीवादी इतिहासकार थे उनका भी सेम माना था। गैर धार्मिक दस्तावेज दस्तावेजों खासतौर पर राज्य और राजवाड़ों के प्रशासनिक बही खातों में पर विचार न करने पर कोई भी आ, कई भी कारण इतिहासकार के द्वारा असहमता दिखाई गई। देखो इसके अंदर में ये भी एक चीज़ें बताई जाती है कि इन सबने स्टडी तो किया, सामंतवाद को बताया तो चीज़ें कि ऐसी चल रही हैं, ये चीज़ें हैं, पर बहुत सारे दस्तावेज थे जो गैर धार्मिक दस्तावेज माने जाते हैं, ठीक है, खासतौर पर राज्य के दस्तावेज हो गए, राजवाड़ों के दस्तावेज हो गए, प्रशासनिक बही खाते थे, ठीक है, और भी अलग अलग तरह की जो चीज़ें थे, डॉक्यूमेंट्स थे, उनको उन्होंने स्टडी ही नहीं किया कि किस तरह से सामंतवाद फैला, किस तरह से सामंतवाद का विकास हुआ, उसको जाने बगैर ही उन्होंने अपनी अपनी अवधारणा को रख दिया कि ये चीज़ें ऐसी हैं। तो उसको लेकर भी इतिहासकारों ने असहमति दिखाई कि ये चीज़ें यहाँ पर गलत है, असहमत हुए, उसको यहाँ पे उन्होंने डिफाइन किया। तो दोस्तों यहाँ पे ये वाला टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है। इस टॉपिक के अंदर मैं नॉर्मली अगर मैं रफली थोड़ा सा आपको बताऊं तो जॉर्ज डूबी के द्वारा सामंतवादी क्रांति को डिफाइन किया गया कि सामंतवादी क्रांति है क्या। सामंतवादी क्रांति के लिए उन्होंने एक नजर, नए नज़रिए का कॉन्सेप्ट रखा, जिसके अंदर में पिरेन की जो अवधारणा थी और mark block की जो अवधारणा थी उससे बिल्कुल अलग रहा, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने अपना अवधारणा बताया कि किस तरह से जो निरंतरता विकास हो रहा था, लूट जैसी अर्थव्यवस्था में बदलती जा रही थी, ठीक है, अभिजात तंत्र और जो पारिवारिक में पितृसत्तात्मक व्यवस्था था वो किस तरह से ग्रो किया उसके बारे में उन्होंने बताया, ठीक है। तो अगर कभी भी क्वेश्चन आता है बनकर कि जॉर्ज डूबी की सामंतवादी क्रांति व्यवस्था को बताइए, तो आप इसको पूरा एक्सप्लेन कर सकते हो, ठीक है। अगर आपको इस वीडियो का पीडीएफ चाहिए तो डायरेक्ट हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिए, वहाँ से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। एंड लास्ट में आप सभी फ्रेंड, दो जो भी व्यूवर्स हैं, जो भी दोस्त हैं, जो भी स्टूडेंट्स हैं, उनसे यही एक मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारा चैनल The E Nub और नब इन्फो को जरूर सब्सक्राइब करें। The E Nub के ऊपर में एमए से रिलेटेड सारी अपडेट आपको मिलेगी, जो भी आपका अकेडमिक कोर्स है उससे रिलेटेड सारी अपडेट आपको टाइम टू टाइम मिलती रहेगी। और नब इन्फो पे जो भी आपके college related, exam related update हैं वो आपको मिलता रहेगा, तो दोनों को सब्सक्राइब जरूर करें। And friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.